नमस्कार साथियों, मैं राहुल शर्मा Dishaa Academy के इस प्लेटफॉर्म पे आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। जैसा कि मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया था कि MPTET का जो आप लोगों का एग्ज़ाम होने वाला है, इसमें बाल bal vikas से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो मैं आप लोगों के सामने लेके आने वाला हूं। तो बिल्कुल उसी से संबंधित आज की हमारी वीडियो है। ये देखिए, ये सारे आप लोगों के सब्जेक्ट्स थे। मैंने जो पिछली वीडियो बनाई थी वो एक महीने की जो बचा हुआ आखिरी महीना है आपका, क्योंकि पाँच तारीख से तो पेपर आपके स्टार्ट हैं, तो उससे आपकी चार तारीख तक की क्या रणनीति होनी चाहिए जिसके साथ हंड्रेड परसेंट गारंटी से अगर वो रणनीति आपने फॉलो कर ली तो आपका सिलेक्शन पक्का है। तो वो रणनीति का वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल रहा हूँ, उसको इस वीडियो के बाद अवश्य देख लीजिएगा। बात करेंगे यहाँ पर मैंने आप लोगों को दिशा ऐप, PARIKSH APP के बारे में बताया था। तो PARIKSH APP में देखिए ये कुछ इस तरीके का वहाँ का पोर्टल होता है। यहाँ पे सारे एग्जाम्स आप लोगों के लिए हैं, VYAPAM के हैं, M P P S C, railway, banking, S S C, U P S C, सारे एग्जाम्स हैं यहाँ पर। और यहाँ पर कई सारी टेस्ट सीरीजेस भी आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं, जैसे एमपी कांस्टेबल, ये देख लीजिए आप, पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ है। ठीक है, हमारे काम का जो सीन है, हमारे काम का सीन यहाँ पर क्या है, शिक्षक वर्ग तीन के फुल लेंथ टेस्ट। अब इसमें एक आपको डेमो टेस्ट मिलेगा। ठीक है, डेमो टेस्ट मिलने के बाद आप लोगों को करना क्या है वो मैं आप लोगों को आगे बता देता हूँ। जब डेमो टेस्ट पे आप जाएंगे तो दो लैंग्वेज जो आपने सेलेक्ट कर रखी है, अपनी दो लैंग्वेजेस को यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे आप, भाषा की पुष्टि करेंगे। उसके बाद ये देखिए सारे के सारे जो आपके सब्जेक्ट हैं, उन सब्जेक्ट में कितने कितने मार्क्स आपके, ये देखिए डेढ़ सौ मिनट, डेढ़ सौ क्वेश्चन और डेढ़ सौ आंसर आप उसमें आपको नंबर मिलने वाले हैं और सारे के सारे आप लोगों को वहाँ पर मिल जाते हैं। अब इसके लिए मैंने आप लोगों को ये भी बताया था कि ये टेस्ट सीरीज़ दो सौ निन्यानवे में है, लेकिन अगर आप DISHAA50 कैपिटल लेटर में ही है पूरा, दिशा डबल ए लगाना है और फिफ्टी लगाते हैं अगर आप, तो आपको सीधे सीधे कितना फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट इसमें मिल जाता है। और जो अभी आपको एक सौ, आपको दो सौ निन्यानवे में मिल रही थी, वही टेस्ट सीरीज़ अब आपको एक सौ उनचास रुपये में मिल रही है। बीस टेस्ट मिल रहे हैं एक सौ उनचास रुपये, मतलब अगर आप देखें तो एक टेस्ट आपको साढ़े सात सौ रुपये में मिल रहा है, जो कि पूरा विस्तृत सॉल्यूशंस के साथ आप लोगों को मिल रहा है। इसमें आपके पेडागोगी के क्वेश्चंस कितने सारे कवर हो रहे हैं, मतलब अगर मैं ये देखूं कि पचपन क्वेश्चन आपके सीधे सीधे पेडागोगी से उठा लिए जाते हैं, तो पचपन इंटू कितने टेस्ट हैं यहाँ पर बीस, तो बीस हम उठाएं तो ग्यारह सौ क्वेश्चन तो आपको यही के यही मिल गए। उसके बाद मैंने आप लोगों को कहा था कि भाई इसको कर लेना, और फिर मैं आप लोगों को प्रॉमिस कर रहा हूँ कि मैं bal vikas के क्वेश्चन और पर्यावरण के क्वेश्चन आप लोगों को करवाऊंगा, ये मैंने प्रॉमिस किया था। तो उसी से रिलेटेड ये वीडियो है आज की। तो पहला क्वेश्चन बिना किसी देरी के हम स्टार्ट कर देते हैं हमारा। तो निम्न में से कौन सा सिद्धांत bal vikas में वातावरण संबंधी कारकों को महत्व देता है? इसमें आप लोगों को एक मिनट नहीं, मैं सिर्फ थर्टी सेकंड्स दूंगा क्वेश्चंस के लिए, ताकि आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाए। तो आप लोगों के सामने आपके ऑप्शंस हैं, तो जल्दी जल्दी से मुझे आंसर करके बता दीजिए। टाइम स्टार्ट हो चुका है आप लोगों का, ये आपके सामने आपके ऑप्शंस हैं, इनको आपको सॉल्व करना है। A B C D option आप लोगों को मिले हुए हैं, तो जल्दी जल्दी से आंसर लगा लीजिए। ऑलरेडी आपके पंद्रह सेकंड पूरे हो चुके हैं। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है ये।
अगर मैं इस क्वेश्चन की बात आप लोगों से करूं कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा सिद्धांत bal vikas में वातावरण संबंधी कारकों को महत्व देता है? विकास की क्रम की एकरूपता का सिद्धांत नहीं है, बिल्कुल नहीं देता। बात करेंगे अगर परस्पर संबंध का सिद्धांत, तो ये भी नहीं है आंसर। हम देखेंगे निरंतरता का सिद्धांत भी नहीं है। अब अगर हम इसमें बात करें कि सामाजिक अधिगम सिद्धांत, तो ये इस प्रश्न का एकदम सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। बात करेंगे हमारे अगले प्रश्न की, तो दोस्तों अगला प्रश्न हमारा आप लोगों के समक्ष आ चुका है कि एक बालक अपने पूरे हाथ को, ठीक है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है हमको। यहाँ पर वो बोल रहा है एक बालक अपने पूरे हाथ को, अपने पूरे हाथ को, फिर उंगलियों को, फिर हाथ और उंगलियों को एक साथ चलाना सीख लेता सीखता है। bal vikas के संबंध में यह सिद्धांत कहलाता है। तो ये सिद्धांत क्या है ये आप लोगों को बताना है। तो आप लोगों का टाइम स्टार्ट हो चुका है, जल्दी जल्दी से आप लोग आंसर करके बताइए कि ये सिद्धांत क्या कहलाता है। ए बी सी डी ये चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं, जल्दी जल्दी से बताते जाइएगा। दस सेकंड पूरे हो गए हैं आप लोगों के। बहुत ही आसान सा प्रश्न है, आसान तो नहीं होगा ये, अगर दिमाग से आपने कर लिया तो ये क्वेश्चन हो जाएगा। मात्र दस सेकंड आप लोगों के पास शेष बचे हुए हैं, जल्दी जल्दी से आंसर लगाते जाइए अपने अपने। देखिए इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो होगा एकीकरण का सिद्धांत, मतलब ऑप्शन सी जो है वो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। ठीक है, आप लोगों को करना क्या है, ये जो क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन मैं जितने भी पूछूंगा उसमें से आउट ऑफ आपके कितने क्वेश्चन आए वो जरूर मुझे बताइएगा, ठीक है ना। चलिए बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न की। तो अगला प्रश्न आप लोगों के समक्ष है कि किस बच्चे के विकास, किसी बच्चे के विकास की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है। तो ये आप लोगों को बताना है कि कब हो जाती है, दो वर्ष की आयु के बाद, पाँच वर्ष की आयु के बाद, सात वर्ष की आयु के बाद, या माँ के गर्भ से ही हो जाती है। तो जल्दी जल्दी से आंसर लगाइए, आप लोगों के पास है थर्टी सेकेंड्स, जल्दी जल्दी आंसर लगाइए। और भाई क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो फटाफट जल्दी जल्दी से लाइक कर दो। चैनल पर अगर जो भी मेरे भाई बहन नए जुड़े हुए हैं सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि मेरा टारगेट है पाँच मार्च तक आप लोगों को मैं कम से कम bal vikas के और आपके इन्वायरमेंट के पाँच सौ क्वेश्चन bal vikas के और पाँच सौ क्वेश्चन आपके इन्वायरमेंट के मैं आप लोगों को करवा दूंगा। लेकिन कब वो चीज़ पूरी होगी भाई, जब आप लोग भी भाई रिस्पॉन्स अच्छा देंगे। ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ पर क्वेश्चन कराया जा रहा हूँ और आप लोगों का रिस्पॉन्स ही नहीं आ रहा। इस वीडियो पे कम से कम तीस लाइक का टारगेट है। अगर तीस लाइक इस वीडियो पे हो जाते हैं तो आप लोगों का ये स्टार्ट हो जाएगा। हर वीडियो पे तीस लाइक चाहिए, रिस्पॉन्स अच्छा होगा तो मैं बिल्कुल आपको पाँच पाँच सौ क्या सात सात सौ क्वेश्चन करवा दूंगा। चलो, तो ये जो हमारा तीसरा क्वेश्चन था इसकी मैं बात करूँ तो इसका आंसर होगा माँ के गर्भ से ही। माँ के गर्भ से ही दोस्तों बच्चों में, बच्चों की जो है जो विकास की प्रक्रिया होती है वो माँ के गर्भ से ही शुरू हो जाती है। बात करेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने आ चुका है। अगला क्वेश्चन है कि किसी भी किसी विकास कभी ना रुकने वाली, विकास की कभी भी ना रुकने वाली प्रक्रिया है। विकास कभी ना रुकने वाली एक प्रक्रिया है। ये तथ्य संबंधित है। ये तथ्य किससे संबंधित है? निरंतरता के सिद्धांत से, विकास क्रम के लिए एकरूपता के सिद्धांत से, एकीकरण के सिद्धांत से, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जल्दी से मुझे आंसर करके बताइए इसका आंसर क्या होना चाहिए। बहुत ईजी क्वेश्चन है, बीस सेकंड है इसके लिए बस आप लोगों के पास। जल्दी जल्दी से आंसर करते जाइए। जो जो लोगों ने लाइक नहीं किया वीडियो भैया फटाफट लाइक करते जाओ। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस आप लोगों के सामने मैं लेके आया हूँ।
चलो, तो इस प्रश्न का सही उत्तर है, देखिए इस प्रश्न को ज़्यादा समझने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को, क्योंकि बहुत ईजी अपने आप में ही हो जाता है। जब बात यहाँ पर हो रही है कभी ना रुकने वाली प्रक्रिया की, तो वो निरंतरता का सिद्धांत ही होगा। निरंतर मतलब कभी ना रुकने वाली प्रक्रिया। बहुत ईजी सा क्वेश्चन था, इसमें बस आपको हल्का सा दिमाग लगाना था। आशा करता हूँ सबने क्वेश्चन सही किया होगा। चलिए बात करेंगे, ध्यान से पढ़ना है इस क्वेश्चन को, बहुत ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोगों से बोल रहा है क्वेश्चन में, आप अपनी कक्षा में 10 छात्रों को चुनकर 3 माह तक उनमें होने वाली विकास, उनमें होने वाले विकास का अध्ययन करते हैं। आपके द्वारा किए गए अध्ययन में निम्नलिखित में से क्या हो, क्या हो सकता है? आपके द्वारा किए गए अध्ययन में निम्नलिखित में से क्या हो सकता है? तो ये आपके सामने 4 ऑप्शन है, 30 सेकंड आप लोगों के पास है, तो जल्दी जल्दी से आंसर आप लोगों को करना है। मैं पढ़ के बता देता हूँ। सभी छात्रों में विकास की, विकास एक ही दिशा में हुआ, आधे छात्रों में विकास एक ही दिशा में हुआ परंतु आधे छात्रों में विकास भिन्न दिशा में हुआ, सभी छात्रों में विकास अलग-अलग दिशा में हुए, इस संबंध में कुछ कहा नहीं जा सकता। तो जल्दी से देखते हैं कितने लोग इसका सही आंसर लगाते हैं। पांचवा प्रश्न है आप लोगों के समय, आप लोगों के सामने, जल्दी जल्दी से आंसर लगाइए। अंतिम 5 सेकंड है आप लोगों के पास, बहुत ध्यानपूर्वक आंसर लगाना है। देखिए दोस्तों, मुझे मालूम है कुछ लोगों ने हड़बड़ी में इसका आंसर जो है ना वो बी लगाया होगा, आधे छात्रों का विकास एक ही दिशा में हुआ परंतु आधे छात्रों का विकास भिन्न भिन्न दिशा में हुआ। अब भाई आधे का मतलब 5 का एक दिशा में हो गया, 5 का अलग दिशा में हो गया। ये भी तो हो सकता है कि 3 का एक दिशा में हुआ हो, 7 का अलग दिशा में हुआ हो, या 7 का इस दिशा में हुआ हो, 3 का उधर हुआ हो। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा सी, सभी छात्रों का विकास अलग अलग दिशा में हुआ। ठीक है, बात करेंगे हमारे अगले प्रश्न की। तो दोस्तों अगला प्रश्न आप लोगों के सामने है, bal vikas के शैक्षिक निहितार्थ से संबंधित नहीं है। bal vikas के शैक्षिक निहितार्थ से संबंधित नहीं है, तो क्या संबंधित नहीं है ये अब आप लोगों को बताना है। विद्यालय तथा समुदाय को जोड़ना, विद्यालय के बाग की देखभाल करना, पिछड़े और गंदी क्षेत्रों के में लोगों की सेवा के लिए जाना, या फिर none of the above, none. तो जल्दी से बताइए क्या आंसर इसका होना चाहिए। आप लोगों का समय शुरू हो चुका है ऑलरेडी, 10 सेकंड पूरे हो चुके हैं, जल्दी बताइए, अंतिम 20 सेकंड है आप लोगों के पास। छठवां प्रश्न है आप लोगों के सामने, लास्ट 10 सेकंड्स है, जल्दी जल्दी बताइए दोस्तों क्या आंसर होना चाहिए। बहुत ही आसान सा ये प्रश्न है। इस प्रश्न का देखिए सही आंसर ये होगा bal vikas. ये यहाँ पर शैक्षिक निहितार्थ मतलब यहाँ पर सीधे सीधे समझ में आ रहा है कि ये छोटे बच्चों की बात हो रही है। तो भाई देखो, विद्यालय तथा समुदाय से जुड़ना को जोड़ना ये भी अच्छा काम है, विद्यालय की बाग की देखभाल करना, ठीक है, पिछड़े और गंदी क्षेत्रों में लोगों की सेवा के लिए जाना, ये इस आंसर का गलत आंसर होगा, मतलब नहीं हमसे पूछा है तो सही आंसर जो होगा वो सी होगा। ठीक है दोस्तों, बात करेंगे अगले प्रश्न की। तो अगला प्रश्न भाई आप लोगों के सामने आ चुका है। अगला प्रश्न है, ये भी इंपॉर्टेंट है भाई, ध्यान से पढ़ना इस क्वेश्चन को और सही आंसर लगाना है आप लोगों को सभी को इसका, ठीक है। आपसे पूछ रहा है आपकी कक्षा का एक छात्र कक्षा में काफ़ी बात करता है, ठीक है, ध्यान से पढ़ना, कक्षा में काफ़ी बात करता है, आप उसके विषय में पता करते हैं तो पाते हैं कि वही छात्र अपने घर में बहुत कम बोलता है, तो आप उस छात्र के विषय में निम्न में से क्या विचार देंगे? आप लोगों के सामने चार ऑप्शन है, ठीक है, थर्टी सेकेंड्स आपके स्टार्ट होते हैं, जल्दी जल्दी लगाइएगा क्या आंसर का होना चाहिए। थर्टी सेकेंड्स है आप लोगों के पास, टाइम स्टार्ट हो चुका है। विद्यालय में प्रत्येक बच्चे प्रत्येक समय बच्चों को खूब बातें करने का अवसर देता है। शिक्षकों की यह मांग है कि बच्चे विद्यालय में खूब बात करें। उस, उस बच्चे को उसका घर पसंद नहीं है, उस बच्चे के विचारों को विद्यालय में मान्यता मिलती है। तो जल्दी से बताइए क्या आंसर होना चाहिए इसका। लास्ट फाइव सेकेंड्स हैं, चलिए देखते हैं। विद्यालय में प्रत्येक समय बच्चों को खूब बात करने का अवसर देते हैं, नहीं ये तो नहीं है। शिक्षकों की ये मांग है कि बच्चों बच्चे विद्यालय में खूब बात करें, नहीं। उस बच्चे को उसका घर पसंद नहीं है, हम ऐसा भी नहीं बोल सकते। तो इसका आंसर होगा डी, उस बच्चे के विचारों को विद्यालय में मान्यता दी जाती है, मतलब उसके विचार सुने जाते हैं, उस बच्चे को बोलने का मौका दिया जाता है। इसीलिए इस प्रश्न का जो सही आंसर होगा, उस बच्चे के विचार को विद्यालय में मान्यता मिलती है, इसीलिए वो विद्यालय में बात करता है। अब बात कर रहा है तो वो मान्यता मिल रही है, उसको इंपॉर्टेंस मिल रही है, इसीलिए बात कर रहा है ना वो वहाँ पे। चलिए बात करेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है आपके पास, डोलार्ड और मिलर के अनुसार अधिगम अधिगम को कितने प्रमुख भागों में बांटा गया है? आप लोगों को इसके लिए 20 सेकंड मिलेंगे। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, ए बी सी डी में से आंसर करके जल्दी से लगाइए, एक दो तीन या चार। तो जल्दी जल्दी बताइएगा कि क्या आंसर होना चाहिए इसका, जल्दी जल्दी बताइएगा क्या आंसर होना चाहिए। पंद्रह सेकंड पूरे हो चुके हैं आप लोगों के, जल्दी जल्दी से आंसर लगाते जाइए। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा दोस्तों चार। तो डोनाल्ड डोलार्ड और मिलर के अनुसार अधिगम को प्रमुख चार भागों में बांटा गया है। चलिए बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। भाई जिसने वीडियो लाइक नहीं किया एक बार चेक कर लो यार फटाक से, जल्दी जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। आप लोग लाइक करना भूल जाते हो, इसीलिए मैं बार बार आप लोगों को बोल रहा हूँ। विकास की दिशा होती है, विकास की दिशा कैसी होती है आप लोगों को आंसर करके बताना है। विकास की दिशा होती है, आप लोगों का टाइम स्टार्ट हो चुका है। ऑप्शन है आप लोगों के पास निश्चित, अनिश्चित, निश्चित व अनिश्चित दोनों, या निश्चित कर लेना, निश्चित व अनिश्चित दोनों प्रकार की, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जल्दी बताओ भैया, बीस सेकंड है, बहुत इजी क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी बता दो क्या आंसर होना चाहिए। जल्दी से आंसर करते जाइए दोस्तों, लास्ट फाइव सेकेंड्स। इस प्रश्न का आंसर होगा दोस्तों निश्चित। विकास की जो दिशा है वो एक विकास एक निश्चित दिशा में चलता है ना, अनिश्चित दिशा तो होती नहीं है, या निश्चित और अनिश्चित दोनों भी नहीं होती। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, विकास जो है वो एक निश्चित, विकास की एक निश्चित दिशा होती है। बात करेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है दोस्तों, आपकी कक्षा की एक छात्रा रजनी की लंबाई पिछले वर्ष में की तुलना में लगभग छः इंच बढ़ गई है, इसके इस परिवर्तन को आप क्या कहेंगे? थर्टी सेकेंड्स है आप लोगों के पास, जल्दी से आंसर करके बताइए कि इसके इस परिवर्तन को आप क्या कहेंगे। आप लोगों के ऑप्शन है रजनी का विकास तेजी से हो रहा है, रजनी में वृद्धि तेजी से हो रही है, रजनी ज़्यादा काम करने लगी है, रजनी पढ़ाई में कमज़ोर होती जा रही है। तो जल्दी जल्दी बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। पंद्रह सेकंड्स हो चुके हैं ऑलरेडी आपके, जल्दी जल्दी बताइए, लास्ट टेन सेकंड्स हैं दोस्तों। इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो होगा बी, रजनी में वृद्धि तेजी से हो रही है। हम ऐसे बोलेंगे, हम ये थोड़ी बोलेंगे विकास तेज हो रहा है, भाई ये चालू लैंग्वेज तो हमें यूज़ करनी नहीं है वहाँ पे, ठीक है। तो हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, रजनी में वृद्धि तेजी से हो रही है, क्योंकि रजनी पढ़ाई में लंबाई बढ़ने की वजह से पढ़ाई में कमज़ोर तो हो नहीं जाएगी। चलिए बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। तो भैया जो लोग अभी भी चैनल पर नए नए हैं, अभी अभी आए हैं, भैया सब्सक्राइब कर लो पहले, आप लोगों से मेरा हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन है। और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। अभी से अभी थोड़े नॉर्मल से क्वेश्चन थे, अभी क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा सा हमने बढ़ा दिया है, तो जल्दी जल्दी आंसर करके अब आप लोगों को बताना है। तो चलो बताओ, इलेवेंथ क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष है और इलेवेंथ क्वेश्चन पूछ रहा है कि कल्पना करना, प्रेम करना, ग्रहण करना किस अनुक्षेत्र से संबंधित है। कल्पना करना, ठीक है, कॉमा, प्रेम करना, ग्रहण करना किस अनुक्षेत्र से संबंधित है। तो जल्दी से बताइए, थर्टी सेकंड्स हैं आप लोगों के सामने, जिसमें से दस सेकंड ऑलरेडी आप लोगों के पूरे हो चुके हैं। ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक या उपरोक्त सभी, जल्दी बताइए। अंतिम पांच सेकंड है दोस्तों। इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा भावनात्मक। देखो कल्पना करना, प्रेम क्या एक भावना है, कुछ चीज़ किसी का तिरस्कार या सम्मान ग्रहण करना भी एक भावना है, कल्पना, ये सब भावना है। तो ये क्या है, भावनात्मक अनुक्षेत्र से संबंधित है, ठीक है। बात करेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की। ब्रूनर के संज्ञा संज्ञानात्मक विकास की कितनी अवस्थाएं प्रतिपादित की हैं ब्रूनर ने? जो ब्रूनर थे इनने संज्ञानात्मक विकास की कितनी अवस्थाएं प्रतिपादित की हैं? तो आप लोगों के ऑप्शन है दो, तीन, चार या पाँच। तो इस क्वेश्चन के लिए ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, ट्वेंटी सेकंड्स मिलेंगे, आसान सा क्वेश्चन है। जल्दी से बताइए क्या आंसर इसका होना चाहिए। जल्दी जल्दी से लगाते जाइए, बारह क्वेश्चन हम पूरे कर चुके हैं अभी तक, इस क्वेश्चन के साथ बारह क्वेश्चन हो जाएंगे हमारे पूरे। अंतिम पाँच सेकंड। तो और इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, ब्रूनर के संज्ञानात्मक विकास की तीन अवस्थाएं हैं, तीन अवस्थाओं में प्रतिपादित है, ठीक है। बात करेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है, अनुदेशन हेतु स्कीमा और नियोजन को आवश्यक किसने बताया? क्वेश्चन है, अनुदेशन हेतु स्कीमा और नियोजन को आवश्यक किसने बताया? ट्वेंटी सेकेंड्स ही मिलेंगे इस क्वेश्चन के लिए भी, जल्दी जल्दी से आंसर करते जाइए दोस्तों। क्या आंसर होना चाहिए इस प्रश्न का, जल्दी बताइए। दस सेकेंड पूरे हो चुके हैं आप लोगों के।
जल्दी बताइए। ब्रूनर से ही बात चल रही थी, इस प्रश्न का भी सही आंसर क्या है? ब्रूनर। ब्रूनर इस प्रश्न का सही आंसर है। अनुदेशन हेतु स्कीमा और नियोजन को आवश्यक किसने बताया था? ब्रूनर ने बताया था। ठीक है दोस्तों, ये इस तरीके के क्वेश्चन पूछ लेता है, इसलिए आप लोगों को ये क्वेश्चन यहाँ पर मैंने दिए हैं, तो इनको ध्यान से अपने पास नोटबुक में नोट कर लेना ताकि आप लोगों को फिर रिवाइज करने में दिक्कत ना आए। ठीक है, अब बात करेंगे हमारे चौदहवें प्रश्न की कि अनुभव द्वारा व्यवहार में होने वाले परिवर्तन को अधिगम कहते हैं, ये परिभाषा है। किसने दी थी ये परिभाषा? थॉर्नडाइक ने, गेट्स ने, जड़ ने या फिर टर्मन ने? तो जल्दी से बताइए, 20 सेकंड है आपके पास आंसर देने के लिए, जल्दी जल्दी बताइए क्या आंसर होगा इसका। जल्दी जल्दी से आंसर बताइए। और भैया देख लो एक बार, जिसने लाइक नहीं किया यार प्लीज़ वीडियो को लाइक करते जाओ फटाफट, जल्दी जल्दी से वीडियो को लाइक करते जाओ और अपने बहुमूल्य कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा कि वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। तो चौदहवां प्रश्न जो है इसका सही आंसर होगा गेट्स। ठीक है, अनुभव द्वारा व्यवहार में होने वाले परिवर्तन को अधिगम कहते हैं, ये किसने बोला था? ये परिभाषा दी थी गेट्स ने। बात करेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने है, अधिगम की गति अधिक होने पर बनता है। अब अधिगम की गति अगर अधिक हो जाती है तो क्या बनता है? ऋणात्मक वक्र, धनात्मक वक्र, समानांतर वक्र या नन ऑफ the above. तो जल्दी से बताइए क्या आंसर होना चाहिए। 10 सेकंड पूरे हो चुके हैं आप लोगों के, अंतिम 20 सेकंड शेष हैं आप लोगों के पास, जल्दी बताओ, 15 सेकंड बचे हैं। फिफ्टींथ क्वेश्चन, अधिगमन की गति अधिक होने पर क्या होता है? कौन सा बल, कौन सा वक्र है, क्या बनता है? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो होगा धनात्मक वक्र। ठीक है, अधिगम की गति अधिक होने पर बनता है धनात्मक वक्र। चलो बात करेंगे हमारे अगले प्रश्न की। तो अगला प्रश्न है, भूख, प्यास, निद्रा, विश्वास, यौन तथा मलमूत्र त्याग क्या है? ये सुरक्षा संबंधी आवश्यकताएं हैं, मानवीय आवश्यकताएं हैं, शारीरिक आवश्यकताएं हैं या मानसिक आवश्यकताएं हैं? तो जल्दी से बताइए इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा। आप लोगों के सामने ऑप्शंस हैं, 20 सेकंड्स आप लोगों को, 30 सेकंड्स देता हूँ इस क्वेश्चन के लिए, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, दिमाग लगाने वाले बच्चे जो थोड़ा सा दिमाग लगा लेंगे वो निकाल ले जाएंगे। तो जल्दी जल्दी बताओ भाई, 15 सेकंड हो गए क्वेश्चन को पूछे हुए, जल्दी बताओ क्या होना, होना चाहिए। सुरक्षा संबंधी आवश्यकताएं, मानवीय आवश्यकताएं, शारीरिक आवश्यकताएं या मानसिक आवश्यकताएं। अंतिम 5 सेकंड है आप लोगों के पास। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों शारीरिक आवश्यक आवश्यकताएं। भूख क्या है? शारीरिक भूख, प्यास, निद्रा, विश्वास, यौन तथा मलमूत्र त्याग, ये क्या है? ये पूरी की पूरी हमारी शारीरिक आवश्यकताएं हैं। ठीक है, चलो बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। सत्रहवां क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष आ चुका है कि क्वेश्चन है भाई, अनुभव द्वारा व्यवहार में होने वाले, एक मिनट रुक जाइए, हाँ, अनुभव द्वारा व्यवहार में होने वाले परिवर्तन को अधिगम कहते हैं, यह परिभाषा किसने दी थी? तो जल्दी से बताइए, आप लोगों के पास चार ऑप्शन हैं, जल्दी बताइए।
ये क्वेश्चन शायद मैं रिपीट हो रहा है, ये क्वेश्चन गेट्स आंसर है इसका, छोड़िए इसको। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की कि अधिगम की गति अधिक होने पर, अरे यार एक मिनट, ये वही बैक वही पुरानी स्लाइड आ गई हमारे सामने, सॉरी सॉरी सॉरी। चलिए बात करेंगे सत्रहवें क्वेश्चन की कि मस्तिष्क में मस्तिष्क की शक्तियों पर बल देने वाला सिद्धांत है। तो मस्तिष्क की शक्तियों पर बल देने वाले सिद्धांत का क्या नाम है? तो जल्दी से मुझे बताइए क्या आंसर होगा। क्षेत्र सिद्धांत, सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत, समग्र कृतिवाद सिद्धांत या उपरोक्त सभी। तो जल्दी से मुझे बताइए क्या आंसर होना चाहिए। दस सेकंड हो चुके हैं, बीस सेकंड और बचे हैं आप लोगों के पास। जल्दी जल्दी से आंसर करते जाइए, क्या आंसर होगा इसका। इस प्रश्न का दोस्तों सही जो आंसर होगा हमारे सत्रहवें क्वेश्चन का वो होगा समग्र कृतिवाद का सिद्धांत। ठीक है, बात करेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के समक्ष आ चुका है। अगला क्वेश्चन है पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत पर आधारित है। अब पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत पर क्या आधारित है, आप लोगों को इसका आंसर देना है। थर्टी सेकेंड्स आप लोगों के सामने, आपका टाइम स्टार्ट हो चुका है। क्रिया प्रसूत अनुबंध, उद्दीपन अनुप्रि अनुक्रिया, अनुक्रिया है ये, ठीक है, अनुप्रिया नहीं है वो, अनुक्रिया, सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत और गेस्टाल्टवादी। जल्दी से मुझे बताइए क्या आंसर होना चाहिए। पंद्रह सेकंड पूरे हो चुके हैं आपके, जल्दी जल्दी बताइए क्या आंसर होना चाहिए। अट्ठारहवां प्रश्न, इस प्रश्न का सही उत्तर होगा दोस्तों गेस्टाल्टवादी। ठीक है, पाठ्यक्रम निर्माण का सिद्धांत किस पर आधारित है? गेस्टाल्टवादी पर आधारित है। बात करेंगे अगले की खोज विधि, समस्या समाधान विधि, विश्लेषण विधि। ठीक है, खोज विधि, समस्या समाधान विधि, एक मिनट रुक जाइए, चलिए दोबारा इसको करते हैं। खोज विधि, समस्या समाधान विधि, विश्लेषण विधि का जन्मदाता सिद्धांत माना जाता है। इसका जन्मदाता सिद्धांत कौन है? जल्दी से आंसर करके बताइए। आप लोगों के पास थर्टी सेकेंड्स हैं, टाइम स्टार्ट आप लोगों का हो चुका है, तो जल्दी जल्दी से मुझे आंसर करके बताइए। सक्रिय अनुबंधन, क्रिया प्रसूत अनुबंधन, उद्दीपन अनुक्रिया या गेस्टाल्टवादी, जल्दी बताइए। अंतिम दस सेकंड शेष हैं दोस्तों। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा गेस्टाल्टवादी। बात करेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष आ गया, ये आज का लास्ट क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सी तिथि प्रक्रिया प्रसूत का उदाहरण है? ठीक है, जल्दी बताइए, निम्न में से कौन सी तिथि प्रक्रिया तिथि क्रिया प्रसूत का उदाहरण है? कांटा लगने पर पैर हटाना, खिलौने से कई खेल खेलना, हाथ पैरों का चलाना, भोजन करना। तो जल्दी से मुझे बताइए इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा। टाइम स्टार्ट हो चुका है आप लोगों का, पंद्रह सेकंड पूरे हो चुके हैं। बहुत ही आसान सा सवाल है, तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा दोस्तों बीसवें प्रश्न का, वो होगा हाथ पैरों का चलना, हाथ पैरों का चलाना, ठीक है। देखिए दोस्तों, आप लोगों को वीडियो आशा करता हूँ अच्छी लगी होगी। वीडियो अभी ख़त्म नहीं हुई है तो बिल्कुल स्किप मत करना, ठीक है। हमारा जो TELEGRAM CHANNEL है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी है, वहाँ पर पूरे MPPEB से रिलेटेड एग्जाम्स के लिए सारी डिटेल्स दी जाती हैं। डेली बेसिस पे MCQ करवाता हूँ मैं वहाँ पर जीएस के, ठीक है। MPPSC के लिए भी हमारा एक अलग से ग्रुप है, तो उस ग्रुप को भी ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलना। TELEGRAM CHANNEL पर ही दोनों की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, दोनों को फॉलो कर लेना। और जो मैंने आप लोगों को बताया था हमारी PARIKSH APP के बारे में, तो भाई डिस्क्रिप्शन बॉक्स में PARIKSH APP की डाउनलोडिंग लिंक है, वहाँ से उसको डाउनलोड कर लेना। और कोई सा भी एग्ज़ाम हो, वहाँ पर आपको DISHAA50 आप कोड यूज़ करेंगे तो आप लोगों को सीधे सीधे 50% का डिस्काउंट वहाँ पर मिल जाएगा। एक सौ उनचास रुपये में 20 Test Series आप लोगों को मिल रही हैं, मतलब आप लोगों को एक टेस्ट साढ़े सात रुपये का मिल रहा है, जिसमें आपको 150 क्वेश्चन मिल रहे हैं, वो भी व्याख्या के साथ, ठीक है, व्याख्या सहित आप लोगों को मिल रहे हैं। और क्या चाहिए यार, प्रश्न आपके क्वेश्चन बैंक या हो ही गए, और आपके bal vikas और एनवायरनमेंट तो मैं यहाँ पर आपको क्वेश्चन कराऊंगा ही कराऊंगा, तो आप लोगों को बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइए कि आप लोगों की मैं और किस प्रकार सहायता कर सकता हूं। तो इसी के साथ तो, इसी के साथ दोस्तों मैं राहुल शर्मा आप लोगों से विदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत।